जय भोलेनाथ। तो फ्रेंड्स, जैसा कि सबको पता है कि बारह ज्योतिर्लिंग है। बारह ज्योतिर्लिंग में बारहवें ज्योतिर्लिंग गृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग का मैं थोड़ा वर्णन करना चाहूँगी और इसकी स्टोरी बताना चाहूँगी। तो यहाँ पे आ गई हूँ महाराष्ट्र aurangabad और ये बेरुल जिला में है, जो दक्षिण देश में देवगिरी पर्वत के निकट सुधर्मा नामक एक अत्यंत तेजस्वी ब्राह्मण रहते थे अपनी पत्नी सुदेहा के साथ। बहुत ही प्रेम पूर्वक वो लोग रह रहे थे। बस वो लोग थोड़ा दुखी थे फ्रेंड्स, क्योंकि उनकी कोई संतान नहीं थी। संतान नहीं थी तो काफ़ी वो लोग कष्ट में भी रहते थे। सब कुछ होते हुए भी संतान नहीं रहने के कारण से बहुत दुखी रहते थे और लोगों के ताने भी सुनने होते थे। तो ज्योतिष गणना के अनुसार पता चला सुदेहा को कि सुदेहा को कभी भी गर्भ नहीं ठहर सकता है। तो उसके मन में एक विचार आया कि संतान की इच्छा तो फ्रेंड्स सबकी होती है। तो उसने अपने पति से बोला, यानी सुधर्मा से बोले कि हे स्वामी, आप दूसरी शादी कर लें। तो सुधर्मा मना कर रहे थे क्योंकि अगर मैं दूसरी शादी करता हूँ अपने कुल को बढ़ाने के लिए तो सबसे ज़्यादा कष्ट तुम्हें होगा। तो बोली, नहीं, कुल को बढ़ाने के लिए शादी करना है और मुझे भी संतान की इच्छा है, मैं भी अपने बच्चे को गोद में खिलाऊं। तो उसने अपनी छोटी बहन घुष्मा से शादी करवा दी। घुष्मा शादी करके आई, वो बहुत ही पूजा पाठ भक्ति में लीन रहती थी। तो फ्रेंड्स, ये वही तालाब है जहाँ पे घुष्मा डेली 108 पार्थिव शिवलिंग बनाती थी और यहाँ पे पास के निकट ये तालाब है तो वहाँ आकर के ये विसर्जन करती थी। तो वैसे ही डेली ऐसा चल रहा था, 108 शिवलिंग बनाते थे और यहाँ पे विसर्जित करती थी। तो ऐसे करते हुए बहुत ही सुंदर पुत्र का जन्म हुआ। तो जन्म हुआ तो पूरे परिवार में खुशी की लहर दौड़ाई। घुष्मा और सुदेहा बहुत ही खुश थे और बाद में धीरे धीरे बच्चा बालक बड़ा होता गया, फिर उसकी शादी हो गई। पर धीरे धीरे सुदेहा के मन में सुदेहा के मन में कुविचार उत्पन्न होने लगा कि सब कुछ तो घुष्मा का ही है, पति भी उसका है, बच्चे भी उसके हैं और बालक बड़ा हो गया था तो उसकी शादी भी हो गई थी। तो कुविचार मन में आने से एक दिन एक दिन अपने सोए हुए पुत्र को उसने मार डाला और उसे टुकड़ों में काट काट कर उसी तालाब में फेंक दी, जहां पे घुष्मा प्रतिदिन 108 शिवलिंग बनाकर पूजा करती थी और विसर्जन करती थी। सुबह होते ही पुत्र वधू ने जैसे ही देखा कि घर में ऐसा हो चुका है, उसकी पति की मृत्यु हो गई है, तो पूरा घर में हाहाकार मच गया।
पर यहाँ पे घुष्मा अपने पूजा में लीन थी, वो उठी नहीं, अपने 108 पार्थिव शिवलिंग बना करके पूजा में लीन रही। जब वो विसर्जन करने के लिए गई तो जैसे देख रही है उसी तालाब उसी तालाब से उसका पुत्र वापस आ रहा है, जैसे लग रहा है कि वो स्नान आदि करके बाहर निकल रहा हो। घुष्मा को कोई आश्चर्य नहीं हुआ, वो समझ चुकी थी कि ये सब भोलेनाथ की कृपा है जो मेरा पुत्र जिंदा वापस आया है। बस पर उसकी भक्ति देख करके वहां पे भोलेनाथ आए और उसके बाद बोले कि मैं तुम्हारी बहन सुदेहा को सजा देना चाहता हूँ, मृत्यु दंड देना चाहता हूँ, जिसने इतना घिनौना पाप किया है। घुष्मा क्षमा मांगी, हे प्रभु मेरी बहन मानो बहुत ही बड़ा घिनौना पाप किया है, पर आप उसे क्षमा कर दे क्योंकि वो मेरी बहन है। तो भोलेनाथ उसकी बातों से बहुत ही प्रसन्न हुए और उसकी भक्ति देख करके और प्यार देख करके बोले वर मांगो। घुष्मा बस यही वर मांगी कि अगर आप मेरे भक्ति से खुश हैं तो भगवान आप यहीं पे वास कर जाइए। तो फ्रेंड्स इसलिए इस ज्योतिर्लिंग का नाम गृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग या घुष्मेश्वर ज्योतिर्लिंग से भी जाना जाता है, क्योंकि घुष्मा की भक्ति देखकर भोलेनाथ यहाँ पे प्रकट हुए थे। तो चलिए, अगर वीडियो अच्छी लगी हो आज की तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी जरूर करें। जय भोलेनाथ।